हेलो दोस्तों, नमस्कार। MCC CLASSES में आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों। तो सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार। स्टार्ट करते हैं हम पहला दोस्तों, आपको मैं बता दूं यहाँ पर जानकारी, यदि आप SSC GD CONSTABLE की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, किसकी तैयारी कर रहे हैं? SSC GD CONSTABLE की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो आप इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ पे आपको डाउनलोड करना पड़ेगा परीक्षा ऐप, है ना। इस प्रकार का आप यहाँ पे देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे रखा है, या फिर मेरे प्यारे दोस्तों आप प्ले स्टोर में जाके परीक्षा ऐप को सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कोड यूज़ करना है MCC50, जिससे यहाँ पे 50% का दोस्तों आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो यह है MP CONSTABLE के लिए दोस्तों, SSC GD के लिए, MP SI के लिए भी आप दोस्तों कोड यूज़ कर सकते हैं MCC50। चलिए तो मैं बात करता हूँ, आगे बढ़ता हूँ प्यारे दोस्तों। चलिए वीडियो को एक बार प्लीज़ दोस्तों शेयर जरूर कर दें, आप स्टार्टिंग में जुड़ रहे हैं प्लीज़ वीडियो को शेयर अवश्य करें। यह है SSC GD का कांस्टेबल का दोस्तों पेपर, ठीक है। तो ये पेपर होने वाला है दोस्तों ओल्ड पेपर जो रहे हैं उसके आधार पर। पहला प्रश्न आता है आपका, भारत में पहला मकबरा स्थापित करने का श्रेय किसे जाता है? Good evening, good evening everyone, बताइए आंसर क्या होगा इसका। बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों आपका करेक्ट आंसर है भारत में पहला मकबरा स्थापित करने का श्रेय जो जाता है ये जाता है दोस्तों इल्तुतमिश को। किसको जाता है दोस्तों? इल्तुतमिश को। तो भारत में पहला मकबरा स्थापित करने का श्रेय किसके पास है? इल्तुतमिश के पास है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है हमारा, अपने को द्वितीय सिकंदर कौन कहता था? प्रश्न है आपका, अपने को दोस्तों यानी कि अपने आप को द्वितीय सिकंदर कौन कहता था? नीचे चार ऑप्शन है आपके, कौन कहता था बताइए? सिकंदर लोदी, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या नासिरुद्दीन महमूद। तो दोस्तों अपने आप को जो सिकंदर कहता था वह व्यक्ति था दोस्तों कौन? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी अपने आप को दोस्तों द्वितीय सिकंदर कहता है, ठीक है। ये बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो अपने आप को द्वितीय सिकंदर कौन कहता था? तो अलाउद्दीन खिलजी दोस्तों अपने आप को द्वितीय सिकंदर कहता है। फिर क्वेश्चन आता है हमारा, तुगलकाबाद को किसने स्थापित किया था? प्रश्न है आपका, तुगलकाबाद को किसने स्थापित किया था दोस्तों बताइए। तुगलकाबाद को स्थापित करने का श्रेय किसके पास है? तो तुगलकाबाद को स्थापित करने का जो श्रेय है दोस्तों यह है गयासुद्दीन तुगलक। तो याद रखना, कैसे याद रखोगे? गयासुद्दीन तुगलक। तो तुगलकाबाद की स्थापना तुगलक वंश ने की, किसने की? गयासुद्दीन ने। कहाँ गया भैया? तुगलकाबाद गया। कहाँ गया? तुगलकाबाद गया। गया से गयासुद्दीन तुगलक। इसी कोड वर्ड से आप इसको याद रख सकते हैं। फिर प्रश्न आता है हमारा, निकोलो कांटी नामक यात्री किसके शासनकाल में आया था? निकोलो कांटी नामक यात्री दोस्तों किसके शासनकाल में आया था, ये आपको बताना है।
तो दोस्तों निकोलो कांटी भारत, निकोलो कॉन्टी भारत की किसके शासनकाल में आया था, ये आपका प्रश्न है। Good evening, good evening everyone. थोड़ा सा जल्दी आप जुड़ें, है ना, क्योंकि फिक्स नौ बजे हमारी क्लास स्टार्ट हो जाती है, मुश्किल से एक या दो मिनट आगे ऊपर नीचे रहता है हमारा, है ना। ये टेस्ट सीरीज दोस्त आपको है ना परीक्षा पे मिल जाएगी, परीक्षा ऐप डाउनलोड करना है, वहाँ पे स्ट्रीम रहेगी SSC GD select करने का, वो सिलेक्ट करके आप कोड यूज़ कर लीजिएगा MCC50, है ना, आप अप्लाई करेंगे तो 50% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। निकोलो कॉन्टी नामक यात्री किसके शासनकाल में आया था? तो ये जो आया था मेरे प्यारे दोस्तों कृष्णदेव राय के शासनकाल में आया था, ठीक है, याद रखना कृष्णदेव राय प्रथम के शासनकाल में दोस्तों निकोलो कॉन्टी भारत की यात्रा पर आया था, ठीक है। अगला प्रश्न आता है इसके बाद हमारा, भारत में सबसे पहले बारूद का प्रयोग किसने किया था? पढ़ रहा हूँ मैं सबकी कमेंट, बताइएगा आंसर। भारत में सबसे पहले बारूद का प्रयोग किसने किया था, ये प्रश्न है आपका। तो दोस्तों भारत में सबसे पहले बारूद का प्रयोग जो किया गया था ये किसने किया था? ये किया था दोस्तों बाबर ने, है ना। आपका याद रखना मुगल वंश से संबंधित प्रश्न आते हैं आपके, सल्तनत काल से आते हैं, मौर्य वंश से प्रश्न आते हैं। तो बाबर ने सबसे पहले बारूद का प्रयोग किया था। ये चारों ऑप्शन आपको ध्यान रखना है। फिर प्रश्न आता है बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? ये आपका प्रश्न है, बाबरी मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया, बताइए दोस्तों। तो बाबरी मस्जिद का जो निर्माण करवाया गया था ये करवाया गया था दोस्तों मीर बकी के द्वारा। किसके द्वारा? मीर बकी के द्वारा करवाया गया था बाबरी मस्जिद का निर्माण, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। रंगीला बादशाह किसे कहा जाता था? रंगीला बादशाह किसे कहा जाता था मित्रों, बताइए जल्दी से। तो रंगीला बादशाह किसे कहा जाता था? वेरी गुड। तो रंगीला बादशाह जो कहा जाता था ना दोस्तों, ये किसे कहा जाता था? तो रंगीला बादशाह तो मोहम्मद शाह रंगीला हमने खूब पढ़ा है, मोहम्मद शाह रंगीला है ना, तो मोहम्मद शाह को दोस्तों रंगीला बादशाह के नाम से हम जानते हैं। डी ऑप्शन दोस्तों आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो याद रखना रंगीला बादशाह किसे कहते हैं? मोहम्मद शाह को रंगीला बादशाह कहते हैं। फिर है मुगल वंश का वह शासक जिसका राज्याभिषेक दो बार हुआ था। बताइए मुगल वंश का वह शासक जिसका राज्याभिषेक दो बार हुआ था कौन था, बताइए जल्दी से। तो मुगल वंश का वह शासक जिसका राज्याभिषेक दो बार हुआ है वो कौन है, बताइए क्या आंसर होगा इसका। अरे वेरी गुड <laughs> चलिए ठीक है। अब बताइए तो मुगल वंश का वह शासक जिसका राज्याभिषेक दो बार हुआ है वो था बड़ा ही क्रूर शासक औरंगजेब, ठीक है। याद रखना भैया जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था औरंगजेब। तो राज्याभिषेक दो बार करवाने वाला मुगल वंश का वह शासक कौन सा है? औरंगजेब ने करवा लिया था दो बार शासन, ठीक है। फिर है मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था मित्रों? मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन रहा है?
तो मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह जो रहा है दोस्तों, ये रहा है आपका मोहम्मद शाह, है ना। मोहम्मद शाह वही रंगीला वाला व्यक्ति, ठीक है। तो मयूर सिंहासन पर बैठने वाला जो आखिरी व्यक्ति था वो मोहम्मद शाह था। मोहम्मद शाह को रंगीला के नाम से भी हम जानते हैं। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है, है ना। बिल्कुल स्टैटिक जीके का पोर्शन यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है और कुछ समय बाद दोस्तों आपके टॉपिक वाइज भी मैं ये चीज़ें आपको पढ़ाने वाला हूँ। फिर ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल बादशाह कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल बादशाह कौन था? ये आपका प्रश्न है, बताइए आंसर। तो मेरे प्यारे दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल बादशाह कौन था, ये आपका प्रश्न है। तो ये था दोस्तों बहादुर शाह जफर। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल बादशाह कौन रहे दोस्तों? बहादुर शाह जफर द्वितीय रहे थे दोस्तों, है ना। फिर इनको कहाँ भेज दिया गया था? रंगून में निर्वासित कर दिया गया था, ठीक है। ये आपको याद रखना है। तो बहादुर शाह जफर द्वितीय अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय अंतिम मुगल बादशाह रहे हैं। क्वेश्चन है अगर रंगपट्टनम की संधि कब हुई थी? रंगपट्टनम की संधि दोस्तों कब हुई थी? तो ये संधि आपको याद रखना है, इसके सन पूछे जाते हैं, है ना। सत्रह सौ बानवे में हुई थी। तो रंगपट्टनम की संधि दोस्तों कब हुई थी? रंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे में दोस्तों यह हुई थी, ठीक है। बढ़ेंगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्लीज़ वीडियो को अच्छा लग रही है तो दोस्तों शेयर जरूर कर दीजिए मेरे प्यारे दोस्तों। प्रश्न है, जयपुर शहर को किसने बसाया था? जयपुर शहर को किसने बसाया था, यह आपका प्रश्न है। बताइए जयपुर शहर को किसके द्वारा बसाया गया था? अरे वेरी गुड। तो जयपुर शहर दोस्तों याद रखना जय सिंह ने बसाया था, ठीक है। जयपुर शहर की स्थापना किसने करी? तो जय सिंह ने की थी दोस्तों जयपुर शहर की स्थापना। पिंक सिटी के नाम से भी दोस्तों हम इसको जानते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है इसी के बाद में, वास्को डी गामा भारत में दूसरी बार कब आया था? वास्को डी गामा दोस्तों भारत में दूसरी बार कब आया? दूसरी बार का प्रश्न है दोस्तों। पहली बार चौदह सौ अंठानवे में आया था, ये आपको याद रखना है। दूसरी बार दोस्तों चार साल बाद यानी कि पंद्रह सौ दो में आ गया था। तो वास्को डी गामा भारत में दूसरी बार जो आया था ना भैया, कब आया था ये शिवम? पंद्रह सौ दो में आया था, ठीक है। बढ़ेंगे आगे अनिकेत केशव, भारत में कहाँ के व्यापारी सबसे बाद में आए थे? कहाँ, कौन से देश के व्यापारी भारत में दोस्तों सबसे बाद में आए थे? तो भारत में कहाँ के व्यापारी सबसे बाद में आए थे, बताइए जल्दी से। चलिए बहुत बढ़िया। तो सबसे बाद में स्वीडिश आए थे। कौन आए थे भारत में? कहाँ के व्यापारी सबसे बाद में आए दोस्तों? तो स्वीडिश के जो भारतीय रहे वो सबसे दोस्तों बाद में आए थे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। वैसे पी डी ई एफ करके मैंने आपको ये चीज़ें ऑलरेडी इस चीज़ के बारे में आपको मैंने जानकारी दे दी थी। पी डी ई एफ यानी कि आप पुर्तगाली, डच, है ना। पी डी एफ का फुल फॉर्म मैंने आपको बताया था किस क्रम में ये आए थे, और सबसे बाद में जो आए थे वो स्वीडिश आए थे, ठीक है। जाने में तो पुर्तगाली आए थे सबसे पहले, फिर है हमारा फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? थोड़ा सा फास्ट आंसर दीजिए। बहुत बढ़िया। चलिए, तो फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? ये स्थापना हुई थी दोस्तों सोलह सौ चौंसठ में, ठीक है। फ्रांसीसी की बात कर रहा हूँ, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना दोस्तों सोलह सौ चौंसठ के दौरान हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न आता है, अगला प्रश्न है हमारा इसके बाद अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर कौन था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर कौन था दोस्तों? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का जो गवर्नर रहा है दोस्तों लॉर्ड कैनिंग था। कौन था? लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय दोस्तों भारत का गवर्नर जनरल था। याद रखना, भारत का गवर्नर कौन था? लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन में। फिर प्रश्न है हमारा, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कांग्रेस का पहला विभाजन कब हुआ था? स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कांग्रेस का पहला विभाजन कब हुआ था? तो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कांग्रेस का पहला विभाजन जो हुआ था ये हुआ था उन्नीस सौ उनसत्तर में। कब हुआ था? स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कांग्रेस का पहला विभाजन दोस्तों उन्नीस सौ उनसत्तर में हो गया था, ना, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद का पूछा गया है। तो नाइनटीन सिक्सटी नाइन में कांग्रेस का पहला विभाजन हुआ था। कब? स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद। प्रश्न इसके बाद, नेपोलियन कहाँ का रहने वाला था? बताइए जल्दी से, नेपोलियन कहाँ का रहने वाला था? तो मेरे दोस्तों नेपोलियन जो रहने वाला था, बिल्कुल सही पहचाना आपने भैया, ये था फ्रांस का। तो नेपोलियन कहाँ का रहने वाला था? नेपोलियन मूल निवासी था भैया फ्रांस का। तो नेपोलियन कहाँ का निवासी हो जाएगा? नेपोलियन हो जाएगा फ्रांस का निवासी। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न हमारा, चीनी क्रांति किसके नेतृत्व में हुई थी? चीनी क्रांति किसके नेतृत्व में हुई थी दोस्तों? तो चीनी क्रांति की अगर बात करें तो चीनी क्रांति जो हुई थी डॉक्टर सन यात सेन के नेतृत्व में हुई थी। तो डॉक्टर सन यात सेन के नेतृत्व में चीनी क्रांति हुई थी। याद रखना, चीनी क्रांति सन यात सेन। प्रश्न है अगला, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय आय से संबंधित श्वेत पत्र कौन जारी करता है? प्रतिवर्ष राष्ट्रीय आय से संबंधित श्वेत पत्र कौन जारी करता है? इसका मुझे आंसर चाहिए, जल्दी आंसर दीजिए भैया। अरे वाह, आज तो धुआं धुआं कर रहे हो आप। चलिए बहुत बढ़िया। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन कौन करता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन दोस्तों प्रतिवर्ष राष्ट्रीय आय से संबंधित श्वेत पत्र को जारी करता है। तो याद रखना, श्वेत पत्र कौन जारी करता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जारी करता है। क्वेश्चन इसके बाद हमारा, सांसद के वेतन का निर्णय कौन करता है? सांसद के जो वेतन भत्ते होते हैं दोस्तों, इनका निर्णय कौन करता है? बताइए जल्दी से।
जी बिल्कुल, इसका निर्धारण निर्धारण दोस्तों संसद करती है। तो सांसद के वेतन का निर्णय कौन करता है? सांसद के वेतन का निर्णय संसद करती है। क्वेश्चन है, अमीर खुसरो किनके शिष्य थे? अमीर खुसरो किनके शिष्य थे दोस्तों? बताइए, अमीर खुसरो किनके शिष्य थे दोस्तों? सितारवाद का आविष्कार भी अमीर खुसरो के द्वारा ही किया गया। सितारवाद जो यंत्र है ना, इसका याद रखिएगा, है ना। इसका आंसर है शेख निजामुद्दीन औलिया। तो अमीर खुसरो किनके शिष्य थे? तो अमीर खुसरो जो शिष्य थे दोस्तों, शेख निजामुद्दीन औलिया के यह शिष्य रहे हैं। कौन? अमीर खुसरो। प्रश्न है, भारत पर अरबों ने पहला आक्रमण कब किया? भारत पर अरबों ने पहला आक्रमण कब किया था दोस्तों? तो भारत पर अरबों ने पहला जो आक्रमण किया था ये किया था 712 ईस्वी में। कब किया था? 712 ईस्वी में। तो भारत पर अरबों ने पहला आक्रमण जो किया था ये 712 ईस्वी के द्वारा दोस्तों किया गया था। क्वेश्चन आता है इसके बाद हमारा, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की थी? फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की थी? ये प्रश्न है आपका। बताइए, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो फोर्ट विलियम कॉलेज की जो स्थापना की गई थी दोस्तों, ये किसके द्वारा की गई? लॉर्ड वेलेजली के द्वारा दोस्तों फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई। तो फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना लॉर्ड वेलेजली के द्वारा की गई थी। डी आपका आंसर यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलता हूँ दोस्तों। प्रश्न है हमारा, भारत में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक क्षेत्र पर विस्तृत है? भारत में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक क्षेत्र में विस्तृत है? बताइए जल्दी से। तो कौन सी मिट्टी सबसे अधिक क्षेत्र में विस्तृत रूप से फैली हुई है? तो यह है दोस्तों जलोढ़ मिट्टी। तो भारत में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक क्षेत्र पर विस्तृत रूप से फैली हुई है? जलोढ़ मिट्टी दोस्तों, याद रखना, भारत की अगर पूछे आपसे, जलोढ़ मिट्टी वो होती है जो जल के द्वारा दोस्तों बह के आती है, जल में बहती है, उस मिट्टी को हम बोलते हैं जलोढ़ मिट्टी। ठीक है, ये आपको याद रखना है। प्लीज़ दोस्तों वीडियो को शेयर कर दीजिए, दमदारी दिखाइए थोड़ा सा, है ना। क्वेश्चन है हमारा, संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान कार्यालय कहाँ है? संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान कार्यालय कहाँ है दोस्तों? संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान कार्यालय, तो ये प्रधान कार्यालय कहाँ है? ये हमारा न्यूयॉर्क में, नया नया कार्यालय न्यूयॉर्क में। तो संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान कार्यालय न्यूयॉर्क में हो जाएगा। फिर ये ओलंपिक गीत की रचना किसने की थी? ओलंपिक गीत की रचना किसने की थी? तो ओलंपिक गीत की रचना दोस्तों किसने की थी? स्पाइटोस समारास। ठीक है, समास पढ़ते हैं ना, उसी से याद रखना समारास। क्या याद रख लो कि समास से समास, समारास से ओलंपिक गीत जो रचना की थी स्पाइस स्पाइटोस समारास के द्वारा की गई थी। क्वेश्चन है अगला, सर्वप्रथम अंतरिक्ष पर भेजा गया प्राणी कौन था?
सर्वप्रथम अंतरिक्ष पर भेजा गया प्राणी कौन सा था? तो सबसे पहले तो याद है किसको भेजा था? ये भेजा था दोस्तों कुत्ते को, ठीक है, लाइका। याद रखना सर्वप्रथम अंतरिक्ष में भेजा गया प्राणी था कुत्ता। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न है, यूरिया खाद से पौधों को कौन सा तत्व मिलता है? यूरिया खाद से पौधों को कौन सा तत्व मिलता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों यूरिया खाद से पौधों को जो तत्व मिलता है वो है हमारा नाइट्रोजन। तो यूरिया खाद से पौधों को कौन सा तत्व मिलेगा? नाइट्रोजन तत्व मिलता है यूरिया खाद से, ठीक है। याद रखना यूरिया खाद से पौधों को नाइट्रोजन की प्राप्ति होती है। प्रश्न है, कृत्रिम किडनी के आविष्कारक कौन थे? कृत्रिम किडनी के आविष्कारक कौन थे? तो कृत्रिम किडनी के जो आविष्कारक थे वो थे विलियम कोल्फ। कौन रहे दोस्तों? विलियम कोल्फ। तो कृत्रिम किडनी के आविष्कारक कौन रहे? विलियम कोल्फ रहे थे। विवेकानंद रॉक किस राज्य में है? विवेकानंद रॉक किस राज्य में स्थित है? तो विवेकानंद रॉक जो है मेरे दोस्तों ये है हमारे तमिलनाडु राज्य में। कहाँ पर है? तमिलनाडु राज्य में विवेकानंद रॉक है, याद रखना। बेलूर यहीं पे पड़ता है। क्वेश्चन इसके बाद हमारा थोड़ा सा फास्ट होगा। सबसे प्राचीन ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है? सबसे प्राचीन ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है? सबसे प्राचीन ब्राह्मण ग्रंथ की बात कर रहे हैं हम, ये हो जाएगा दोस्तों शतपथ ब्राह्मण। तो सबसे प्राचीन ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है? शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ दोस्तों सबसे प्राचीन ब्राह्मण ग्रंथ है हमारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, परिवार नियोजन आधिकारिक रूप से पहली बार कब चलाया गया? परिवार नियोजन आधिकारिक रूप से पहली बार कब चलाया गया था? बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो परिवार नियोजन आधिकारिक रूप से जो चलाया गया था दोस्तों उन्नीस सौ बावन में स्टार्ट हुआ था। कब चलाया गया था? उन्नीस सौ बावन में यह चलाया गया था, ठीक है। बढ़े आगे, ओके भैया, ठीक है। कोहिनूर हीरा किस खान से प्राप्त होता है? कोहिनूर हीरा किस खान से प्राप्त होता है? जैसी आपकी इच्छा, बिल्कुल ऐसे चलेंगे। कोहिनूर हीरा किस खान से प्राप्त होता है? तो कोहिनूर हीरा दोस्तों हमारा गोलकुंडा की खान से प्राप्त हुआ था। कोहिनूर हीरा कहाँ से प्राप्त हुआ? तो गोलकुंडा की खान से दोस्तों हमारा कोहिनूर हीरा प्राप्त हुआ है। फिर है बहलोल लोदी के मकबरा को सिकंदर लोदी द्वारा कब बनवाया गया? बहलोल लोदी के मकबरे को सिकंदर लोदी द्वारा कब बनवाया गया था? तो ये जो बनवाया था ना दोस्तों 1418 में बनवा दिया गया था। कब? 1418 में, 14 और 18। तो बहलोल लोदी के मकबरे को सिकंदर लोदी ने बनवाया, ठीक है। कब बनवाया? 1418 में इसको बनवा के कंप्लीट करवा दिया, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, दिल्ली सल्तनत का पहला शासक कौन था जिसने दिल्ली को अपनी राजधानी बनाई?
कौन सा पहला शासक था जिसने दिल्ली सल्तनत का पहला शासक दोस्तों जिसने दिल्ली को अपनी राजधानी बनाया? तो सल्तनत काल में दिल्ली बनी थी दोस्तों राजधानी, और इल्तुतमिश ने यहाँ पे पैर रख दिया। किसने बना दिया? इल्तुतमिश ने सबसे पहले दिल्ली को अपनी राजधानी बनाया था। सल्तनत काल सबसे पहले गुलाम वंश, गुलाम वंश में ये स्टार्ट होता है। महमूद महमूद गजनवी ने भारत पर कुल कितनी बार आक्रमण किया? महमूद गजनवी ने भारत पर कुल कितनी बार यहाँ पर आक्रमण किया? तो दोस्तों ये जो आक्रमण किया ना, ये किया है सत्रह बार। कितनी बार किया है? सत्रह बार। तो महमूद गजनवी ने भारत पर जो आक्रमण किया है दोस्तों, ये सत्रह बार इस पर आक्रमण कर चुका है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, खारवेल शासनकाल की जानकारी किस शिलालेख से मिलती है? खारवेल शासनकाल की जो जिम्मेदारी मिलती है, सॉरी जानकारी मिलती है, ये हमें मिलती है हाथी गुफा अभिलेख से। किससे मिलती है? हाथी गुफा अभिलेख से खारवेल शासन की जानकारी हमें मिलती है। तो याद रखना, हाथी गुफा शिलालेख से खारवेल शासन की हमें जानकारी यहाँ पर प्राप्त होती है। दोस्तों यहाँ पर वीडियो कंप्लीट होता है। ये आपका टेलीग्राम चैनल है MCC CLASSES BIAORA, आप इसको दोस्तों ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे कांस्टेबल जो SSC GD के हिसाब से बिल्कुल आप टेस्ट से ज्वाइन लीजिए कीजिए दोस्तों। काफ़ी सारे विद्यार्थी यहाँ पे जुड़े हैं। साथ में यहाँ पे आपको सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाएगा कि कितने आपके मार्क्स आ रहे हैं, कितना एवरेज निकल रहा है, कितने मार्क्स आना चाहिए। जो टॉपिक कमज़ोर है वो टॉपिक भी आपको यहाँ पे सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा, तो उस टॉपिक को भी आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल ज्वाइन कीजिए success app, the success app, परीक्षा ऐप। चलिए धन्यवाद साथियों, प्लीज़ वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद मेरे दोस्तों, मिलते हैं कल बिल्कुल बिल्कुल साढ़े बारह बजे लाइव क्लास रहती है भैया हमारी, है ना, दोपहर में, उससे भी जुड़िए और एक क्लास आपकी यहाँ पर भी रहती है। धन्यवाद दोस्तों।